जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों 9 अगस्त तक दो ग्रहों की युति ऐसी होने वाली है जो चार राशि वाले लोगों के जीवन में पैसा लेकर आएगी। आज की इस वीडियो में हम बुध और सूर्य के बारे में बात करेंगे कि बुध और सूर्य किस तरह से इस बुधादित्य नाम के राजयोग से चार राशि वाले लोगों के जीवन में पैसा लेकर आने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, बुध एक ऐसा ग्रह है जो कम अवधि में गोचर करता है। लगभग 14 से 15 दिनों तक का इसका एक राशि में गोचर होता है। 15 दिनों में राशि बदल लेते हैं और अब 25 जुलाई को बुध कर्क राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि चंद्रमा की राशि है। अब कर्क राशि में पहले से ही सूर्य मौजूद हैं, तो सूर्य के साथ बुध का युति हो जाएगी और बुधादित्य नाम का राजयोग बन जाएगा। ये जो बुधादित्य राजयोग होता है, ये बड़ा ही उत्तम राजयोग माना जाता है। बुध तो बुद्धि के स्वामी हैं, ज्ञान के स्वामी हैं और सूर्य ये जगत पिता हैं, आपके जीवन में मान सम्मान को, पद प्रतिष्ठा को दिखाते हैं। ऐसी स्थिति में दो ग्रहों का बनना और इन चार राशि वाले लोगों के ऐसे शुभ भाव में बनना जो कि धन से जुड़े हुए हैं, आपके कार्य से जुड़े हुए हैं, आपके कार्य क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, आपके लिए ज़बरदस्त धन प्राप्ति के योग बनाएँगे। और ये जो स्थिति बनेगी 9 अगस्त तक रहेगी, यानी 25 जुलाई से लेकर 9 अगस्त की सुबह तक इन चार राशि वाले लोगों के जीवन में बाहर आने वाली है। तो उन्हीं की हम बात करने वाले हैं। और इन जो चार राशियों की हम बात कर रहे हैं, इनमें जो सबसे पहली राशि है वो शुक्र की राशि वृषभ राशि है। वृषभ राशि वाले लोगों के लिए बुध ग्रह दूसरे और पांचवें घर के स्वामी हैं, यानी धन भाव के और बुद्धि के भाव के, ज्ञान के भाव के, प्रेम के भाव के स्वामी हैं। और इस समय तीसरे भाव में विराजमान होंगे कर्क राशि में। कर्क राशि में इनका विराजमान होना आपकी इच्छा शक्ति को बढ़ाएगा, आपकी साहस को बढ़ाएगा, भाई बहन के बीच में रिश्ते को संवारेगा। साथ में ये जो भाव होता है तीसरा, ये हमारे संचार और हमारे कौशल को भी प्रतिनिधित्व करता है। तो एक तो उन लोगों के लिए ये समय ज़बरदस्त होने वाला है जो संचार क्षेत्र में काम करते हैं, जैसे विक्रेता हुए, दुकानदारी है आपकी किसी भी चीज़ की, तो आपकी वाणी यहाँ निर्भर करती है कि आप अपने कस्टमर से किस तरह का बर्ताव करते हैं, किस तरह से बात करते हैं। तो आपकी वाणी में ज़बरदस्त निखार देखने को मिलेगा, एक गजब का आकर्षण होगा। आप पत्रकार हैं, आप रिपोर्टर हैं, लेखक हैं, वकील हैं, शिक्षा या फिर परामर्श क्षेत्र में काम करते हैं, तो बुध आदित्य योग, बुध और सूर्य दोनों मिलकर आपके लिए बहुत अच्छे योग निर्मित करेंगे।
आप बातचीत के दौरान इतने विनम्र होंगे कि लोग आपकी बातों को सुनते रह जाएँ और आसपास के लोग सभी आकर्षित हो जाएँ। दूसरी तरफ स्थिति ये बनेगी कि नवम भाव पर भी बुध की दृष्टि होगी, भाग्य भाव पर भी इनकी दृष्टि होगी। तो इसका अनुकूल ये हो, इसका जो मतलब निकलेगा वो ये होगा कि इस, ये जो समय होगा उन छात्रों के लिए भी बहुत अनुकूल है जो अपनी उच्च शिक्षा के लिए बाहर जाना चाहते हैं। विदेश में जाना है, घर से दूर जाना है, किसी दूसरे शहर में जाना है, घर से दूर आप जाना चाहते हैं, तो आपकी ये इच्छा भी पूरी हो सकती है। आपको अपने सामाजिक दायरे में प्रसिद्धि मिलेगी। अपने भाई बहनों या अपने परिचितों के साथ आप कोई यात्रा का भी प्रोग्राम बना सकते हैं। सामाजिक कार्य हो, धर्मार्थ के कार्य हो, उन सभी चीज़ों में आप सम्मिलित होंगे। इस दौरान आपको अपनी जीवन शैली में कई तरह के परिवर्तन करने होंगे और ये जो आपकी जीवन शैली में परिवर्तन होंगे ये आपके स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छे साबित होंगे। अगर आप कारोबारी हैं, आपका लघु उद्योग है, आप कोई बिजनेस करते हैं, तो ये समय आपके लिए भी बेहद लाभदायक रहेगा। तो ये बहुत अच्छा आपके लिए एक मौका होने वाला है 9 अगस्त तक का। आपके लिए ऐसे कई सारे संयोग बनेंगे जब पैसा आपके घर पहुंचेगा। अब दूसरी राशि की बात करते हैं तो दूसरी राशि है तुला राशि। तुला राशि भी शुक्र की राशि है और तुला राशि वाले लोगों के लिए द्वादश और नवम भाव के स्वामी बुध होते हैं। सूर्य के साथ बुधादित्य योग बनाते हैं और जो योग बनाते हैं दसम भाव में बनाते हैं। दसम भाव कर्क राशि में, कर्म का भाव, कार्यक्षेत्र का भाव। तो ये समय आप नौकरी करते हैं, आप काम के लिए बाहर कहीं जाना चाहते हैं, विदेश में नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपके लिए ये समय आप ही के लिए बना है। विदेशों से जुड़ा व्यापार करते हैं तो आप देखेंगे अपने व्यापार को, अपनी नौकरी को फलता फूलता पाएंगे 9 अगस्त तक। विदेश में बसने की योजना भी बना सकते हैं, विदेश में बसने की योजना भी कामयाबी भरी हो सकती है। अपने कार्यस्थल पर बस थोड़ा ध्यान रखें, राजनीति का सामना करना पड़ सकता है। किसी भी तरह की ऑफिस में जो राजनीति चलती है उनसे दूर रहें। बाकी संपत्ति के मामले में, घर में निवेश करने के मामले में योजनाएं बनाएंगे। वाहन प्राप्ति का ज़बरदस्त योग है, वाहन की प्राप्ति हो सकती है। पारिवारिक जीवन में भी पिता के साथ संबंध सुधरेंगे। आपकी सोच इस समय बड़ी सकारात्मक होगी, हर चीज़ को लेकर पॉजिटिविटी मन में होगी। और इस दौरान आध्यात्मिक तौर पर भी आप काफ़ी सक्रिय रहने वाले हैं। अगर आपके पिता व्यवसाय करते हैं तो उनको अपने व्यवसाय में सफलता मिलेगी। आध्यात्मिक तौर पर, धार्मिक तौर पर भी आप काफ़ी सक्रिय रहेंगे। समाज में आपका कद बढ़ेगा, रिश्तेदारों से, दोस्तों का सहयोग भी प्राप्त होगा। आप अपनी सफलता की तरफ कदम बढ़ाएंगे। सरकार की कुछ नीतियां हैं जो जिनका आप समर्थन करेंगे, कुछ ऐसी योजनाएं हैं जिनको आप जिनसे आप लाभ प्राप्त कर पाएंगे।
अब तीसरी राशि की बात करते हैं। तीसरी है वृश्चिक राशि। ये मंगल की राशि है और बुध ग्रह आपके आठवें भाव के स्वामी हैं, साथ में ग्यारहवें भाव के भी स्वामी हैं, लाभ भाव के, और नवम भाव में विराजमान होंगे, यानी कि आपके भाग्य भाव में ये बुधादित्य योग निर्मित होगा, बुध और सूर्य की युति होगी। तो ये जो गोचर होगा वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए अत्यंत भाग्यशाली रहने वाला है। आपको अपनी किस्मत का साथ मिलेगा, आपके भाग्य की मदद से आप धन प्राप्ति कर पाएंगे। यहाँ तक कि पैतृक संपत्ति से भी लाभ होने के योग बने हुए हैं। इसके अलावा आप अगर लेखन के क्षेत्र से जुड़े हैं, संपादन, गायन, ऐसे किसी व्यवसाय से हैं, ऐसे किसी पेशे से हैं, तब भी आपको धन लाभ के प्रबल योग बनेंगे। इस दौरान किसी भी कार्य में आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और अगर आप किसी रिसर्च डिपार्टमेंट से हैं, रिसर्च से आप जुड़े हैं, शोध से आप जुड़े हैं, तब भी आपके लिए समय बेहद अनुकूल रहेगा। इस समय जीवन के प्रति आपका दृष्टिकोण जो होगा वो सकारात्मक होगा और समाज में प्रसिद्धि बढ़ेगी। इस समय मंगल का जो प्रभाव है, मंगल की राशि है वृश्चिक राशि और वृश्चिक राशि में केतु विराजमान है। बस थोड़ा सा अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है। वाणी को लेकर थोड़ी क्रोधित आप रह सकते हैं, क्रोध, क्रोध में कुछ ऐसे शब्द आप बोल सकते हैं, तो उसका ज़रूर ध्यान रखें। बाकी स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, शिक्षा अर्जित करने के लिए बाहर जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी अच्छे योग बनेंगे। आप इस समय के दौरान 9 अगस्त तक आप, आप अप्लाई कर सकते हैं, प्रयास कर सकते हैं, तो उनमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। अब है चौथी और अंतिम राशि। चौथी और अंतिम राशि है मीन राशि। मीन राशि वाले लोगों के लिए ये जो योग होगा ये पंचम भाव में होगा। पंचम भाव संतान, पढ़ाई, प्रेम, व्यापार, इन सभी का भाव होता है। तो ये बुधादित्य योग आपके लिए कई तरह के अनुकूल रिजल्ट लेकर आएगा। एक तो नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी अच्छे रिजल्ट होंगे, व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी अच्छे रिजल्ट होंगे, सामान्य से बेहतर आपको दिखाई देंगे। कार्यक्षेत्र में आपका रवैया शांत होगा, पारिवारिक जीवन को बहुत बेहतर तरीके से प्रबंधित कर पाएंगे, परिवार में हर कोई एक दूसरे के साथ तालमेल बनाकर चलेगा। इस राशि के जो प्रेम संबंध में जातक हैं उनके लिए प्रेम विवाह के योग बने हुए हैं। आपके प्रेम विवाह को स्वीकृति मिल सकती है। कुछ जातक अगर संपत्ति में निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो उनकी योजनाएं भी सफल हो सकती हैं। अध्यात्म की तरफ आपका रुझान होगा। बस वाहन चलाते समय सावधानी रखनी है तो आपकी जो स्वास्थ्य है वो ठीक रहेगा। विद्यार्थी अपनी शिक्षा में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, अच्छे परिणाम हासिल कर पाएंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।